पिछले लगातार कई दिनों से इग्नू के छात्रों का कमेंट आ रहा था, जो अपना एडमिशन जनवरी 2023 सेशन में ले चुके हैं या लेने वाले हैं, वो जानना चाहते हैं कि जनवरी 2023 सेशन में अगर हम एडमिशन लेते हैं तो हमारा Exam कब होगा और Assignment कब जमा करना होगा, चाहे सेमेस्टर प्रोग्राम वाले छात्र हों या ईयरली बेस्ड प्रोग्राम के छात्र हों। वो दो प्रश्न है जो महत्वपूर्ण रूप से जानना चाहते हैं। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में बता दे रहा हूं कि अगर आप जनवरी 2023 सेशन में एडमिशन कराते हैं तो आपका Exam कब होगा और Assignment कब तक आपको लिख करके जमा करना होगा। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले बता दूं कि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन अवश्य प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कभी इग्नू संबंधित कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाए। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। देखिए यहाँ पे दो बात महत्वपूर्ण है, एक होता है सेमेस्टर, ठीक, और एक है ईयरली। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, एक सेमेस्टर है और एक ईयरली है, ठीक। जो छात्र सेमेस्टर प्रोग्राम में एडमिशन लेंगे, चाहे B C A, M C A, M B A वगैरह या सिक्स मंथ का कोई सर्टिफिकेट प्रोग्राम हो, ऐसे छात्रों का जो Exam होगा इसी वर्ष जून में, जून 2023 में होगा। सेमेस्टर वाले छात्र कृपया ध्यान देंगे, ठीक है, जून 2023 में होगा। अब जून में पहले या दूसरे सप्ताह से Exam स्टार्ट हो जाता है, लेकिन पहला जो सप्ताह है उसमें रहता है कि अधिकतर चांस रहता है कि पहले सप्ताह से स्टार्ट हो जाए, सेकेंड वीक में तो मान लीजिए कोई अपवाद ही होगा कि स्टार्ट होगा। तो ये छात्रों का हो गया। अब ईयरली वाले छात्र जो भी अपना एडमिशन ले रहे हैं, चाहे किसी भी कार्यक्रम में, इन सेमेस्टर वाले छोड़ के ईयरली वाले, इनका जो Exam होगा वो इसी वर्ष दिसंबर में 2023 में होगा। अब दिसंबर में भी यही सिस्टम लागू है कि पहले सप्ताह से आपका Exam स्टार्ट हो जाता है, दूसरा सप्ताह कोई आवश्यकता नहीं है, पहले ही सप्ताह में स्टार्ट हो जाएगा आपका Exam. तो आप समझ गए होंगे Exam आपका कब होगा। इसके बाद जो सेकेंड ऑप्शन है वह है Assignment कब जमा करना होगा। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न यही आता है। देखिए जो छात्र सेमेस्टर वाले हैं अपना ध्यान देंगे, जिनका Exam जून 2023 में होगा, ऐसे छात्रों का Assignment जो जमा करने का लास्ट डेट है मान लीजिए 31 मार्च 2023। ये नियमतः आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करेंगे तो किसी पे 31 मार्च, किसी पे मान लीजिए कि 15 अप्रैल वगैरह कुछ लिखा होगा, या किसी किसी पर 30 अप्रैल भी लिखा रहता है। लेकिन आप समझिए कि 30 मार्च अगर 31 मार्च आपके Assignment पे लिखा है तो नियमतः लिखा होगा, वहाँ तक आपको जमा करना होगा। किसी के Assignment क्वेश्चन पेपर पे 30 अप्रैल भी लिखा होगा, तो आप घबराइए मत, चाहे जो भी लिखा हो आपको 30 अप्रैल तक जमा करने का मौका मिलता है, ठीक। तो 31 मार्च भी लिखा होगा तो कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपका डेट है वो 30 अप्रैल तक चला जाता है। और, और अगर किसी भी प्रकार की समस्या होती है तो छात्र हित में इग्नू मान लीजिए कि अप्रैल के बाद मई, तो 15 या 20 मई तक भी Assignment जमा करने लगता है इग्नू, यानी छात्रों की सुविधाओं को देखते हुए डेट बढ़ाते जाता है, एक महीना, दस दिन, पंद्रह दिन वगैरह करके। तो आप पूरा अप्रैल मई तक भी आप अपना Assignment लिख करके जमा कर सकते हैं अपने स्टडी सेंटर पे, ऑफलाइन या ऑनलाइन जमा करना है या डाक द्वारा भेजना है। इसका वीडियो मैंने बनाया, आपको हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं कि आप अपना Assignment है कैसे जमा करेंगे। और सभी रीजनल सेंटर का अलग-अलग नियम होता है, आप अपने रीजनल सेंटर के अनुसार या स्टडी सेंटर के अनुसार Assignment जमा कर सकते हैं। ठीक, इसके बाद प्रश्न आता है कि ईयरली वाले जो भी छात्र अपना ईयरली को प्रोग्राम में Admission लिए हैं, उनका जो एग्ज़ाम दिसंबर 2023 में होगा, उनका Assignment कब जमा होगा। तो ऐसे छात्रों का जो Assignment है, मान लीजिए किसी Assignment पर देखेंगे तो 30 सितंबर लिखा होगा और किसी पे 31 अक्टूबर लिखा होगा, तो ये दोनों सही है। ठीक है, आपको घबराना नहीं है, 30 सितंबर लिखा है तब भी, 31 अक्टूबर लिखा है तब भी, इसमें भी यही नियम लागू होता है। ये भी बढ़ते बढ़ते अक्टूबर चला जाता है। मान लीजिए फिर छात्र हित में अक्टूबर के बाद पूरा नवंबर तक जमा होता है। और पिछला अगर एग्ज़ाम की बात मैं आपको बताऊं दिसंबर 2022 का, तो उसमें एग्ज़ाम भी चल रहे थे और 15 दिसंबर तक Assignment भी जमा करने का मौका इग्नू द्वारा दिया गया था। तो आप ऐसा मत करिएगा, अगर आप Assignment लिख लेते हैं तो समय से आप अवश्य जमा कर दीजिएगा। अगर मन में कोई भी प्रश्न हो तो निश्चित तौर पे आप हमसे कमेंट करके अवश्य पूछ सकते हैं, या आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, या Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। दोनों का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा।